नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं नर्सिंग ऑफिसर एएनएम भर्ती 2023। तो सतासी सौ पचास नर्सिंग ऑफिसर और अड़तालीस सौ सैंतालीस एएनएम भर्ती और एक वायरल पत्र ने हिला दी है नींव। हजारों अभ्यर्थियों को हो सकता है नुकसान। बोनस अंकों पर पुनर्विचार के बाबत एक लेटर वायरल हो रहा है और अगर ऐसा होता है तो निश्चित तौर पर जो प्रोविजनल चयन सूची में चयनित अभ्यर्थी हैं, नर्सिंग ऑफिसर के हों चाहे एएनएम भर्ती के हों, उनके लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। यानी कि जहां धरना प्रदर्शन चल रहा उसके बीच एक लेटर वायरल हुआ है और उस लेटर का हम पूरा आप लोगों को सच बताते हैं कि उसका आखिर अर्थ क्या है। सबसे पहले तो दोस्तों ये लेटर आप लोगों ने देख लिया होगा, निदेशालय चिकित्सा विभाग की तरफ से जारी किया गया है। डेट यहाँ पर दी गई है उन्नीस एक, ठीक है। और ये विशिष्ट सहायक माननीय मंत्री महोदय। दोस्तों ये जो लेटर है ये मंत्री महोदय के विशिष्ट सहायक को दिया गया है जवाब चिकित्सा विभाग की तरफ से। विशिष्ट सहायक कौन है? कार्यालय मंत्री विद्यालय शिक्षा पंचायती राज संस्कृत शिक्षा राजस्थान सरकार, उनको ये लेटर लिख करके दिया गया है। और इसमें दोस्तों विषय था कि नर्सिंग ऑफिसर महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता भर्ती में चयनित अभ्यर्थियों की अंतिम सूची जारी कर नियुक्ति देने बाबत। और ये जो लेटर था आप द्वारा माननीय मुख्यमंत्री महोदय को प्रेषित जो लेटर है छः एक दो हज़ार चौबीस के क्रम में, यानी कि दोस्तों ये जो मंत्री महोदय हैं, कार्यालय मंत्री विद्यालय शिक्षा पंचायत राज संस्कृत शिक्षा, यानी कि जो मंत्री महोदय हैं शिक्षा मंत्री, उनके विशेष सहायक को ये जवाब दिया गया है। जवाब किसने दिया है? सुरेश नवल साहब ने दिया है। और ये जो लेटर है मंत्री महोदय ने कब दिया था? छः एक दो हज़ार चौबीस को। और इन्होंने माननीय मुख्यमंत्री महोदय को लेटर भेजा था। किसने भेजा था? ये जो मंत्री हैं शिक्षा मंत्री, इन्होंने। अब शिक्षा मंत्री को जो लेटर, शिक्षा मंत्री ने जो लेटर भेजा उसका जवाब किसने दिया है? चिकित्सा विभाग ने दिया है। और इसमें बताया गया है कि भाई नर्सिंग ऑफिसर पैरामेडिकल संवर्ग के कुल बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस पदों पर सीधी भर्ती प्रक्रियाधीन है। उक्त प्रक्रियाधीन भर्तियों के अंतर्गत अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन का कार्य तीस नौ तक पूरा किया गया और उसके बाद महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की दिनांक छः दस और नर्सिंग ऑफिसर की दिनांक सात दस दो हज़ार तेईस को अंतरिम चयन सूची मेरिट लिस्ट जारी की जा चुकी है। और दिनांक नौ दस दो हज़ार तेईस से तीन बारह दो हज़ार तेईस तक राज्य में चुनावी आचार संहिता प्रभावी रही। अब इसके बाद देखिए दोस्तों, जो महत्वपूर्ण बात वो है ये है कि उच्च स्तर पर लिए गए निर्णय अनुसार प्रक्रियाधीन भर्तियों के अंतर्गत अन्य राज्यों से व्यावसायिक योग्यता यानी कि होल्ड वाले जो अभ्यर्थी हैं, खेल कूद प्रमाण पत्रों का भारतीय ओलंपिक संघ, खेल संघ, भारत सरकार और संबंधित खेल फेडरेशन से सत्यापन, आवेदन पत्रों की आंतरिक पुनर्जांच, अनुभव प्रमाण पत्रों का पुनर्सत्यापन, ऑनलाइन आमंत्रित परियोजनाओं का निस्तारण, लंबित न्यायिक प्रकरणों का निस्तारण और माननीय न्यायालय द्वारा पारित निर्णय दिनांक 16/11/2023 की पालना में प्रस्तुत किए जा रहे अभ्यावेदनों का निस्तारण किया जाना है। यानी कि ये कह रहे हैं साहब कि जो अन्य राज्यों से पास आउट अभ्यर्थी हैं, वो खेल कूद कोटे से जो जिन्होंने आवेदन किया उनके प्रमाण पत्रों की जांच, आवेदन पत्रों की आंतरिक रूप से पुनः जांच, अनुभव पुनर्सत्यापन और जो ऑनलाइन परिवेदनाएं हैं उन सबको, और जो 16/11/2023 को जो हाई कोर्ट का डिसीजन आया था उसके निर्णयों का निस्तारण किया जाना है। और माननीय न्यायालय द्वारा पारित निर्णय के परिप्रेक्ष्य में उक्त दोनों पदों के आवेदकों को बोनस अंक दिए जाने के संबंध में पूर्व में सक्षम स्तर पर लिए गए निर्णय पर पुनर्विचार किया जाना भी आवश्यक होगा। अब ये महत्वपूर्ण बात ये कही है कि माननीय कोर्ट द्वारा जो निर्णय दिया गया था उसमें इन दोनों ही भर्तियों के यानी कि एएनएम और नर्सिंग ऑफिसर में बोनस अंक दिए जाने के संबंध में पूर्व में सक्षम स्तर पर लिए गए निर्णय पर पुनर्विचार किया जाना भी आवश्यक होगा। यानी कि जो बोनस अंक पूर्व में सक्षम स्तर क्या था, जो कोविड काल में काम करने वालों को पंद्रह अंक दिए गए थे, उस पर भी निर्णय लिया जाना है, पुनर्विचार किया जाना है, जिससे कि माननीय न्यायालय की अवमानना अथवा माननीय न्यायालय द्वारा भर्ती के संबंध में किसी विपरीत निर्णय पारित किए जाने की स्थिति से बचा सके। यानी कि बोनस अंकों पर पुनर्विचार किया जाएगा और पुनर्विचार जो है उन पंद्रह बोनस अंकों पर किया जाएगा जो कहीं ना कहीं कोविड हेल्थ असिस्टेंट के लिए खतरे की घंटी है। अतः निवेदन है कि उपरोक्त वर्णित कार्रवाई पूर्ण होने अथवा राज्य सरकार द्वारा अन्य निर्देश प्राप्त होने पर तद अनुसार भर्ती कार्रवाई पूर्ण की जाकर नर्सिंग ऑफिसर और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता एएनएम पद की अंतिम चयन सूचियां जारी किया जाना संभव होगा। ये कह रहे हैं कि सब कुछ सारी चीज़ें पूर्ण होने के बाद और राज्य सरकार द्वारा कोई निर्देश आएगा उसके बाद ही सारी कार्रवाई पूर्ण करके अंतिम मेरिट लिस्ट जारी किया जाना संभव होगा। तो ये आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, बोनस अंकों पर पुनर्विचार किया जाएगा, ये आप लोगों के लिए है सूचना। और ये लेटर जो है सुरेश नवल साहब का है, ठीक है साथियों। और इन्होंने जवाब दिया था जो शिक्षा मंत्री हैं उनको, उनके विशेष सहायक को, क्योंकि शिक्षा मंत्री ने लेटर भेजा होगा माननीय मुख्यमंत्री महोदय को, और मुख्यमंत्री महोदय से जब ये लेटर गया सुरेश नवल साहब चिकित्सा विभाग को, तो इन्होंने जो मंत्री महोदय हैं, शिक्षा मंत्री महोदय विद्यालय शिक्षा के, उनको ये जवाब बता दिया कि भाई ये ये चीज़ें हमने इतने इतने तारीख को की, ये ये चीज़ें पेंडिंग हैं, हम बोनस अंकों पर भी पुनर्विचार करेंगे ताकि कोर्ट की अवमानना और भर्ती के संबंध में कोई अगर विपरीत निर्णय पारित हो जाए तो उससे बचा जा सके। इसका मतलब ये है, जो कोविड हेल्थ असिस्टेंट हैं या कोविड में जिन्होंने काम किया उनके लिए अगर बोनस अंकों पर पुनर्विचार किया गया और अगर इसमें हटाने नहीं हटाने हटाने का निर्णय लिया गया तो मुश्किलें होंगी पाँच हज़ार छः हज़ार जो सी एच ए चयनित थे उनके लिए। तो दोस्तों ये जानकारी है, ठीक है। ये लेटर संभवतः आप लोगों को वेबसाइट पर नहीं मिलेगा, क्योंकि वेबसाइट पर इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि ये जो जवाब है दिया गया है विशिष्ट सहायक को, ठीक है। विशिष्ट सहायक जो माननीय मंत्री महोदय हैं, विद्यालय शिक्षा, पंचायती राज और संस्कृत शिक्षा विभाग, इनको इसलिए लेटर ये वेबसाइट पर मिलना असंभव होगा। लेकिन ये वायरल जहाँ से भी हुआ है, इसमें इन्होंने पूरी बात कह दी है कि जो बोनस अंक हैं पूर्व में दिए गए थे उन पर पुनर्विचार किया जाएगा। अगर पुनर्विचार करने के बाद अगर हटाने जैसी कार्रवाई की गई तो निश्चित तौर पर जो कोविड काल में काम करने वाले अभ्यर्थी थे उनके लिए यहाँ पर मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी। तो आप लोग देख सकते हैं जो लेटर था उसको हमने समझा दिया है, ठीक है। अब ये लेटर के बाद सरकार किस तरीके के निर्णय लेती है, पुनर्विचार के बाद क्या स्थितियां होती हैं, क्या पुनर्विचार में बोनस अंक यथावत रखे जाते हैं, नहीं रखे जाते हैं, ये आने वाला वक्त बताएगा। तो आप लोग देख सकते हैं, ये जानकारी थी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।